Hello everyone, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम HTML के Select element से रिलेटेड एक और टॉपिक कवर करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि किस तरह से हम सेलेक्ट को यूज़ कर कर अपने ऑप्शंस के लिए एक कैटेगरी प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, या आप कहो तो हम देखने वाले हैं कि हम कैसे optgroup tag का यूज़ करते हैं। दोनों का मीनिंग सेम ही है, क्योंकि optgroup tag की हेल्प से ही आप अपने ऑप्शंस को कैटेगराइज कर सकते हो। ठीक है, अब कैसे कैटेगराइज करना है, कौन से वो सिनेरियोज होंगे जहाँ पे हम इसको कैटेगराइज करना है, ये सब सारी चीज़ें अब हम इस पर्टिकुलर सेशन में देखने वाले हैं। ठीक है, सेशन शुरू करने से पहले जस्ट एक रिकमेंडेशन है कि अगर अभी तक आप लोगों ने पहले वाले सेशंस नहीं देखे हैं तो आप पहले उनको देख सकते हो, क्योंकि ये जो पूरी प्लेलिस्ट है एक प्रॉपर सीक्वेंस और सिंक में है। तो अगर आप उसको सिक्वेंशियली ही फॉलो करोगे तो आपके लिए और भी ज़्यादा ईजी रहेगा ऑनगोइंग टॉपिक को समझना। ठीक है, जैसा मैंने आपको बताया सब एक दूसरे से कनेक्टेड है। सेकेंड थिंग, आज के लिए आप लोगों के पास एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में शेयर करना है। क्वेश्चन है how to select multiple values using select in HTML forms. तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप डायरेक्टली इसका आंसर शेयर कर सकते हो कमेंट सेक्शन में, और अगर आंसर नहीं पता तो उस केस में आप पहले उस सेशन को देख सकते हो फिर से और फिर उसका आंसर लिख सकते हो, क्योंकि ये सब चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे हैं। क्वेश्चन को रखने का पर्पस बस यही है कि आप लोगों को सारी कमांड्स या जो भी कीवर्ड्स हम यूज़ कर रहे हैं वो रिकॉल होती रहे, और साथ में जब आप लोग उसका आंसर शेयर करोगे तो जिन लोगों को उसका आंसर नहीं पता वो भी डायरेक्टली उसको रेफर कर सकते हैं। ठीक है, और जो लोग कंसिस्टेंटली करेक्ट आंसर शेयर करेंगे उनका नेम भी रिकमेंड होगा और स्पॉटलाइट होगा अपकमिंग वीडियोस में। ठीक है, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक बहुत ही बेसिक सा कोड मैंने अभी लिख के रखा है जिसमें लिखा हुआ है HTML by tech sharmit। ठीक है, जहाँ पे बस एक हेडिंग है, अगर इसका हम आउटपुट देखें तो वो कुछ इस तरह से हमारे को मिल रहा है। अब हमें क्या करना है, हम अभी तक जो भी चीज़ें पढ़ रहे हैं वो फॉर्म्स के टर्म में पढ़ रहे हैं, राइट। तो अब हमें एक form बनाना है बेसिक। तो यहाँ पे form बनाने के लिए हम लिखेंगे form टैग। ये आ गया हमारा form टैग। form टैग के अंदर हमें एक बटन चाहिए रहता है, तो यहाँ हम लिखेंगे बटन। बटन को नेम दे देते हैं सबमिट, और यहाँ पे इसका टाइप भी सेट करेंगे। तो टाइप में आ जाएगा क्या हमारे पास, सबमिट। तो यहाँ आ गया मेरे पास टाइप और यहाँ पे आ गया सबमिट। ठीक है, ये सबमिट आ गया। अब हमें क्या करना है, इसको इसको सेव करना है और रिफ्रेश करना है। तो रिफ्रेश करने के बाद ब्राउजर कैसा आ गया, इस तरह से ब्राउजर पे हमारे पास बटन आ गया सबमिट का। ठीक है, बट अभी अगर हम इस स्टेज पे बटन पे क्लिक करेंगे तो कुछ भी परफॉर्म नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अभी तक हमने इस पे एक्शन परफॉर्म नहीं किया है। तो यहाँ पे हम एक्शन सेट कर देंगे।
एक्शन के लिए आपको लिखना पड़ेगा एक्शन पहले, और फिर यहाँ पे उस पेज का नेम डालना है जिस भी पेज पे आप इसको नेविगेट करने वाले हो। तो मैं यहाँ पे T S P G M ten पे नेविगेट करूँगा। इतना करने के बाद हम इसको सेव करेंगे, वेब ब्राउजर को रिफ्रेश करेंगे और यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो अभी ये T S P G M ten पे मूव हो रहा है। ठीक है, ये हो गया। अब हमें नेक्स्ट क्या करना है, देखो बटन क्रिएट हो गया, एक्शन स्पेसिफाई हो गया। अब हम बात करेंगे अपने सेलेक्ट की कि सेलेक्ट को हम कैसे यूज करेंगे। तो पहले तो एक हेडिंग डाल देते हैं आज वाले टॉपिक के लिए। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा एच टू और इधर लिखेंगे select with O P T group. ठीक है, ये हमारा आज का मेन जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा O T P group, select with H T M L, select with O T P group in H T M L forms. ठीक है, एक चीज का ध्यान रखना है, अभी हम सारी चीजें फॉर्म्स के टर्म में पढ़ रहे हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ ये फॉर्म में ही यूज होगा। आप चाहो तो इसको आउटसाइड द फॉर्म भी यूज कर सकते हो। कुछ कीवर्ड्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ फॉर्म के लिए होते हैं, बट सभी नहीं। ठीक है, तो आप लोगों के लिए ये भी एक छोटा सा असाइनमेंट है कि आप ट्राई करके देखो कौन से कौन से बाहर भी आप यूज कर पाते हो। ठीक है, हेडिंग डाल दी, सेव करेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो हेडिंग इस तरह से आ रही है, select with OPT group in HTML form. अब हम एक बेसिक सा HTML का सॉरी सेलेक्ट स्टेटमेंट बनाते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे सेलेक्ट, यह हो गया हमारा सेलेक्ट। इस सेलेक्ट को हम पहले एक नेम दे देते हैं। तो फॉर एग्जांपल मुझे अभी क्या करना है, ब्राउजर का डेटा स्टोर करना है कि कौन से कौन से ब्राउजर हमारे पास है। तो यहाँ हम लिखेंगे ब्राउजर, ठीक है, browsers लिख दिया। अब हम इसमें अपना पहला ओपीटी फील्ड लिखेंगे, ठीक है, ओपीटी ग्रुप। तो यहाँ लिखेंगे ओपीटी ग्रुप। ओपीटी ग्रुप को भी हमें वैल्यू देनी होती है, लेबल देना होता है। तो पहले ओपीटी ग्रुप को एक्सपैंड करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, लेबल लिखेंगे। लेबल क्या होता है, वो उसकी लेबलिंग करेगा, नेम असाइन हो जाएगा उस पर एक, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं फॉर एग्जांपल पॉपुलर ब्राउजर, ठीक है, यहाँ आ गया पॉपुलर, यहाँ आ गया हमारा ब्राउजर, पॉपुलर पॉपुलर browsers, ठीक है। अब इसके अंदर हम हमारा ऑप्शंस देंगे। फॉर एग्जांपल मेरे को देना है एक फर्स्ट ऑप्शन, तो यहाँ लिखूंगा आपकी बार मैं ऑप्शन। कंफ्यूज नहीं होना है, ओपीटी ग्रुप अलग चीज़ है, ऑप्शन अलग चीज़ है, ठीक है। अभी जब आउटपुट दिखेगा तो आपको क्लियर हो जाएगा कि ओपीटी क्यों यूज होती है और ऑप्शन क्यों यूज होती है। अब आप चाहो तो इस ऑप्शन को इस तरह से लिख सकते हो एंटर करके, या फिर यहाँ पे डायरेक्टली वो वैल्यू प्रोवाइड कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल मुझे फर्स्ट वैल्यू देनी है गूगल क्रोम, तो मैंने यहाँ लिखा गूगल क्रोम और इसके ऑप्शन में हम जाके लिखेंगे वैल्यू, तो यहाँ आ गया वैल्यू और वैल्यू में भी हम क्या लिख देंगे क्रोम या फिर गूगल क्रोम, जैसा भी आपको लिखना हो। तो फॉर एग्जांपल मेरे को गूगल क्रोम की जगह क्रोम लिखना है, ठीक है। ये हो गया हमारा पहला ऑप्शन। उसी तरह से हम दूसरा ऑप्शन स्पेसिफाई करेंगे। दूसरे ऑप्शन में हम क्या डालने वाले हैं, दूसरे ऑप्शन में हम डालेंगे फायरफॉक्स, तो यहाँ लिखेंगे फायरफॉक्स, ठीक है। और ऑप्शन में क्या डालेंगे, ऑप्शन में हम डालेंगे वैल्यू में भी फायरफॉक्स, तो यहाँ आएगा वैल्यू और इधर लिखेंगे फायरफॉक्स, ठीक है। और यहाँ पे भी अगर आप चाहो तो पूरा लिख सकते हो, तो इसको हम लिख देंगे गूगल क्रोम, ठीक है। ये हो गया। अब इसको करते हैं हम सेव। पहला ओपीटी ग्रुप हमारा रेडी है, इसको <coughs> सेव करने के बाद रिफ्रेश किया तो अभी आपको इसकी कैटेगरी दिख रही है, क्लिक करोगे तो आपको कैटेगरी दिखेगी पॉपुलर Browsers, गूगल क्रोम और फायरफॉक्स, ठीक है। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले आपको डायरेक्टली लिस्ट मिलती थी, बट अभी आपको एक कैटेगरी मिल रही है कि हाँ हमारे पॉपुलर ब्राउजर कौन से कौन से हैं, गूगल क्रोम है और फायरफॉक्स है। अच्छा, ये भी ठीक है। अब हमें नेक्स्ट क्या करना है, एक और कैटेगरी अगर बनानी है तो वो कैसे बनेगी, उसके लिए आप सिंपली ओपीटी ग्रुप को फिर से स्टार्ट करोगे। ओपीटी ग्रुप आ गया, ओपीटी ग्रुप को हम लिख लेबल देंगे फिर से, नया है ओपीटी ग्रुप है तो लेबल भी देना है, लेबल में हम देंगे अदर ब्राउजर, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा अदर Browsers. अब इस अदर Browsers के अंदर हम हमारे ऑप्शन डिफाइन करेंगे, तो यहाँ पे ऑप्शन, ये आपको ध्यान रखना ऑटो फिल के टाइम पे कई बार ये ओपीटी ग्रुप को ही वापस लिख देता है, तो हमें लिखना क्या है, ऑप्शन। अब इस ऑप्शन में हम पहला अपना ब्राउज़र का नेम देंगे ओपेरा, ठीक है। ओपेरा हमने दे दिया, इसकी वैल्यू सेट कर देते हैं, वैल्यू भी सेम ही रहेगी ओपेरा, ठीक है। नेक्स्ट एंटर करेंगे और यहाँ पे फिर से एक ऑप्शन फील्ड ऐड करेंगे, टैग ऐड करेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे एज, ठीक है। ये हो गया हमारा एज, इसकी वैल्यू सेट करेंगे तो वैल्यू आ गया, वैल्यू में आ जाएगा एज। अब हम इसको कर देते हैं सेव और वेब ब्राउज़र को रिफ्रेश। तो अब अगर आप इस अपने ड्रॉप डाउन पे क्लिक करोगे तो आपको दो कैटेगरीज मिल रही है, पॉपुलर ब्राउज़र की कैटेगरी जिसमें गूगल क्रोम और फायरफॉक्स है, और अदर Browsers की कैटेगरी जहाँ पे ओपेरा और एज है। तो अगर मुझे फायरफॉक्स सेलेक्ट करना है तो मैं यहाँ से फायरफॉक्स सेलेक्ट करूँगा और सबमिट कर दूंगा, ठीक है। जैसे ही मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करूँगा तो मेरा डेटा जो है वो नेक्स्ट पेज पे मूव हो जाएगा, जो है T S P G M ten, हमने जो एक्शन में स्पेसिफाई किया हुआ है, और वैल्यू क्या आ गई, फायरफॉक्स, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि हम इस कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हैं, कैटेगरी सिलेक्ट करने के लिए नहीं है, कैटेगरी जस्ट एक शो करेगी कि हाँ ये वाले जो सारे browsers हैं वो हमारे पॉपुलर ब्राउजर हैं, ये वाले जो ब्राउजर है वो अदर कैटेगरी के ब्राउजर है। उसी तरह हो सकता है आपके पास और भी कैटेगरीज हो, तो उस तरह से आप ये बना सकते हो। अब एक छोटा सा मैं आप लोगों का एग्जांपल बताता हूँ, आप वो ट्राई भी कर सकते हो। आपको क्या करना है, एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए ड्रॉप डाउन बनाना है जिसमें एक कैटेगरी होगी आपकी बैक एंड टेक्नोलॉजी, एक होगी आपकी फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है। और उसके अंदर आप अपनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को स्पेसिफाई करोगे। तो आप ये खुद से जब ट्राई करोगे तो आपको पूरा आइडिया हो जाएगा कि कैसे हम ओपीटी ग्रुप का यूज़ करते हैं किसी भी सेलेक्ट में कैटेगरी स्पेसिफाई करने के लिए। ठीक है, तो आई थिंक ये पूरा प्रोसेस आपको क्लियर हो गया होगा कि क्या है ओपीटी optgroup, क्यों हम इसे यूज़ करते हैं सेलेक्ट के साथ में, और इसको यूज़ करने का बेनिफिट क्या होता है। बेनिफिट यही है कि जब भी यूज़र इस पर सेलेक्ट करेगा तो उसको एक प्रॉपर डिटेल्ड कैटेगरी मिल जाएगी कि अगर उसको पॉपुलर ब्राउज़र सेलेक्ट करना है तो वो सीधा इस कैटेगरी में आकर इन दोनों में से कोई एक सेलेक्ट कर लेगा। अभी दो ही हैं बट हो सकता है और भी आप ब्राउज़र उसमें स्पेसिफाई करो। उसी तरह से अगर अदर में जाएगा तो अदर में भी उसको ओपेरा और एज में से दो ऑप्शन में से एक सेलेक्ट करने का वे मिल जाएगा और कैटेगरी भी शो हो रही है कि ये अदर कैटेगरी के ब्राउजर्स हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग प्रैक्टिस करो। और अब मेरा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर शेयर करना। बहुत ही शॉर्ट आंसर है। आपको क्या लिखना है, क्वेश्चन क्या है, how to select multiple values using select in HTML form. तो हमने ये पहले से डिस्कस किया हुआ है, आपको बस एग्जैक्ट वो कीवर्ड लिखना है जिस कीवर्ड की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, HTML form को सबमिट कर सकते हैं और वहां पे सेलेक्ट कर सकते हैं मल्टीपल वैल्यूज। ठीक है, तो आपको कीवर्ड क्या लिखना है कि वो कौन सा कीवर्ड है जिस जो अलाउ करता है मल्टीपल वैल्यू सिलेक्शन को, किसके थ्रू, सेलेक्ट के थ्रू HTML form में। ठीक है, तो आई होप आज का ये पूरा सेशन आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.